नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। क्या Upendra Kushwaha भारतीय जनता पार्टी में जाने के लिए अपनी राह तैयार करने लगे हैं? क्या भारतीय जनता पार्टी Upendra Kushwaha को भाजपा में शामिल कराने के लिए अपने दूतों को कुशवाहा के पास भेज रही है? सवाल इसलिए अहम है क्योंकि एम्स में भर्ती Upendra Kushwaha से मिलने के लिए भाजपा के तीन-तीन नेता एक साथ पहुंचे थे और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से मिलकर के जो खुशी Upendra Kushwaha के चेहरे पे देखने को मिली है, उससे राजनीति के गलियारों में कई प्रकार की कयासबाजियां लगनी शुरू हो गई हैं। सवाल इसलिए भी अहम है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से लगातार इस बात की भी बातें चल रही हैं कि Upendra Kushwaha जदयू में खुद को असहज महसूस कर रहे हैं। दो साल पूर्व जदयू में अपनी पार्टी रालोसपा का विलय करने वाले Upendra Kushwaha को अब तक जदयू में केवल संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाकर रखा गया है। उन्हें न तो मंत्री बनाया गया, न तो bihar में सरकार में कोई ऐसा अहम जिम्मेदारी दी गई जो उनके मनमाफिक हो। इसी कारण से Upendra Kushwaha से जब यह पूछा गया था कि क्या आप bihar के उप मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, तो कुशवाहा ने कहा था कि ऐसी बातों को सुनना किसे नहीं अच्छा लगता। यानी कि Upendra Kushwaha को भी यह सुनना अच्छा लगता है कि वे bihar के उप मुख्यमंत्री हों। जब सुनना अच्छा लगता है तो बनना किसे नहीं अच्छा लगेगा। और ऐसे में बड़ा सवाल है कि अगर जदयू से Upendra Kushwaha की पूरी की पूरी इच्छा पूरी नहीं हुई है तो क्या वे भाजपा में जा सकते हैं? और ऐसा इसलिए है कि कल ही जब दिल्ली में एम्स में भाजपा के तीन बड़े नेता यानी कि बीजेपी के bihar प्रदेश प्रवक्ता और पूर्व विधायक संजय टाइगर, बीजेपी के एक और प्रवक्ता और पूर्व विधायक प्रेम रंजन पटेल और भाजपा नेता डॉक्टर योगेंद्र पासवान ने Upendra Kushwaha से मिलकर एम्स में उनका कुशल क्षेम पूछा तो कई प्रकार के सवाल उठने लगे। पिछले दिनों ही Upendra Kushwaha ने भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी को जन्मदिन की बधाई देकर एक विवाद खड़ा कर दिया था। हालांकि तब कुशवाहा ने कहा था कि राजनीति में शिष्टाचार भी होती है और उन्होंने शिष्टाचार के ही कारण Upendra Kushwaha सुशील मोदी को जन्मदिन की बधाई दी। तभी से यह कयास लगाया जा रहा था कि Upendra Kushwaha की नज़दीकियां BJP में बढ़ी हैं और BJP में नज़दीकियां बढ़ने की जब सवाल उनसे किया गया तो Upendra Kushwaha ने इसका खंडन किया और उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि उनकी आस्था पूरी तरीके से नीतीश कुमार में है और जदयू को मजबूत करने के लिए वे लगातार काम कर रहे हैं। लेकिन पिछले दिनों अचानक से Upendra Kushwaha का दिल्ली के एम्स में दाखिल होना और बेड पर लेटे लेटे Upendra Kushwaha से मिलने के लिए भाजपा के तीन बड़े नेताओं का वहां पहुंच जाना कई प्रकार के इशारे करता है।
सवाल यह भी उठता है कि upendra kushwaha जब एम्स में भर्ती थे तो उन्होंने जिस बेड के अस्पताल के बेड पर लेटे हुए हैं, उसी अस्पताल के बेड पर upendra kushwaha कुर्ता, पाजामा, हाफ स्वेटर और पैर में काला मौजा पहनकर लेटे हुए हैं। यानी कि अस्पताल में दाखिल upendra kushwaha की तबीयत कोई ऐसी भी नासाज नहीं है जिसे लेकर के कोई ज़्यादा चिंता की बात देखी जाए, लेकिन माना जा रहा है कि यह उनका रेगुलर चेकअप है। और upendra kushwaha से कोई जदयू का नेता मिलता, इसके पहले ही भाजपा के सारे नेता उनसे मिलने के लिए पहुंच गए। हालांकि इस तमाम जो मुलाकात हुई है इस पर भाजपा नेता प्रेम रंजन पटेल का कहना है कि upendra kushwaha उनके पुराने मित्र हैं और इसी कारण से वे उनसे मिलने गए हैं। लेकिन bihar की राजनीति को अगर आप समझेंगे तो upendra kushwaha जिस कुशवाहा बिरादरी से आते हैं उसका bihar की राजनीति में एक बड़ा वोट बैंक है। भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से पिछड़े और अति पिछड़ों को अपने पक्ष में गोलबंद करने के लिए लगातार प्रयासरत है, उसमें अगर कुशवाहा वोट बैंक उनके साथ जुड़ता है तो इससे भाजपा को बड़ा फायदा हो सकता है। रालोसपा जब upendra kushwaha की पार्टी थी तो उसका भी कोर वोट बैंक कुशवाहा समुदाय को ही माना गया था और ऐसे में भाजपा चाहती है कि अगर upendra kushwaha Nitish Kumar के सामने खुद को असहज महसूस कर रहे हैं तो उनको ज़रूरत है कि वे भाजपा में आ जाएं और भाजपा उनके लिए मनमाफिक कुछ दे दे। इसका नतीजा रहेगा कि भाजपा को फायदा होगा कि जो कुशवाहा वोट है वह कुशवाहा वोट उनकी ओर शिफ्ट हो सकता है और upendra kushwaha के लिए भाजपा में कोई बड़ी मुराद पूरी हो सकती है। देखना होगा कि ये जो राजनीतिक मुलाकात हुई है इसके क्या मायने निकलते हैं, क्या वास्तव में केवल शिष्टाचार मुलाकात थी या सियासी मायने में इस मुलाकात के जो कयासबाजियां लगाई जा रही हैं उससे कुछ होगा और कुशवाहा भाजपा में जाते हैं या फिर वो क्या करते हैं। तमाम अपडेट्स हम आपको बताएंगे, आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।